वो गई तो उनके, उनकी माँ उनके साथ में थी। क्या उनकी अपनी अपने माँ के साथ हुई कि जब उन्होंने सामान पैक किया और सामान पैक करके चली गई, मेरे बेटे का सामान एक झोले में छोड़ के चली गई। अरे वो सॉरी बोलने की तो कोई सवाल नहीं है, कीर्ति चक्रा भी अपने पास रखें, उसका रेप्लिका हमारे पास है और वो हमारे पास आए, मेरा स्वागत है, मेरी बहू है और मैं जहाँ कहेंगी ऑस्ट्रेलिया से लेकर के मैं हर जगह से उनको भेजूंगा और उनकी शादी करूंगा। एक धरोहर ही तो थी हमारे बेटे की और जब उन्होंने एड्रेस परमानेंट चेंज करा लिया, वो कल को ऑस्ट्रेलिया जा रही है पढ़ने, तो मेरे बेटे का एड्रेस वहाँ गुरदासपुर से रह के क्या करेगा।
नमस्कार, आपका स्वागत है TheRedMike पर। मैं हूं अमन। इस समय हम आए हैं शहीद कैप्टन अंशुमान सिंह के घर पर उनके पिताजी से बात करने, क्योंकि उनके पिताजी ने उनकी अपनी बहू पे एलिगेशन लगाए हुए थे कि उन्हों वो उनका कीर्ति चक्र उनको नहीं देकर गई हैं, बल्कि अपने साथ लेकर गई हैं। और बहुत से मीडिया हाउस में इनके इंटरव्यू viral भी हैं, चल भी रहे हैं। और जब शहीद कैप्टन अंशुमान सिंह को कीर्ति चक्र मिला था उस समय भी उनके वीडियोस काफ़ी viral हुए थे, उनकी माताजी और उनकी पत्नी के। तो हम उन्हीं के पिताजी से जानना चाहते हैं आखिर क्या हुआ और क्या दिक्कतें रहीं।
देखिए, सबसे पहले आप मैं आपको करेक्ट कर दूं कि मैंने कोई आरोप नहीं लगाया। There are marginal difference between allegation and grievances. ये हमारे उद्गार थे, हृदय प्रदेश में प्रादुर्भूत हमारी इच्छाएं थी जो कि सरे बज़्म हमने की, वरना ये किसी समाज में आने की नहीं, वो आज भी हमारी बहू हैं। तो मैंने उनके ऊपर कोई आरोप नहीं लगाया, आरोप किसी अपराधी पे लगाया, वो अपराधिनी नहीं है, मैंने आरोप नहीं लगाया है, मैंने अपनी बात कही है।
जी सर, मैं यही कह रहा हूँ, आपने अपनी बात कही, लेकिन उसको आरोप मैंने इसलिए बोला क्योंकि जब तक हम स्मृति जी का वर्जन नहीं जान पाएंगे तब तक वो एक हिसाब से एलिगेशन ही हुआ ना सर।
बिल्कुल आपको जानना चाहिए और उनसे पूछे, मैं आपको नंबर प्रोवाइड करूंगा उनके पूरे परिवार का, उनके माता पिता और उनके जो जो हमसे मांगे हों, उनके उनके माता पिता और सबका हमने दिया। तो कल एक दो चैनल ने कोशिश किया था, लेकिन शायद उन्होंने बातचीत करने से मना कर दिया।
तो ऐसा क्या हुआ कि जैसे उन्होंने लव मैरिज किया आपके बेटे के साथ, वो खुद ही एक इंटरव्यू में कह रही थी हमारा आठ साल का रिलेशनशिप था और पाँच साल पाँच महीने सॉरी शादी के हुए, तो इन सब बीच में ऐसा पाँच महीनों में ऐसा क्या हो गया कि वो आपसे इतना, आपकी फैमिली से इतना दूर चली गई?
पाँच महीने में कुछ नहीं हुआ, आठ साल में क्या रहा होगा मैं नहीं कह सकता। पाँच महीने में तो पाँचों महीने हमारे साथ ही रहीं, अपने पिता के घर तो दस दिन भी नहीं रही शादी के बाद, हमारे यहाँ रही, हमारे यहाँ उस फ्लैट में मेरी बेटी के साथ। उस दिन भी हमारी बेटी की शादी फ्लैट में रही और बड़े प्रेम से दोनों लोगों ने खाना बनाया। दो तीन मिनट उनकी बात भी अंशुमान से हो गई, लंबी बात नहीं हुई थी क्योंकि लंबी बात हमसे हो रही थी, किसी का वो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करा रहे थे जो पब्लिक डोमेन में है, और साढ़े बारह बजे तक वो हमसे बात कर रहे थे। वो हमारे यहाँ, मैंने कहा आ जाओ, दोनों बुक करके, तो ओला बुक करके आई यहाँ पे। उसके बाद पूरे रस्म रिवाज के साथ तेरह ही तक, तेरह ही के अगले दिन से वो गई तो उनके, उनकी माँ उनके साथ में थी। क्या उनकी अपनी अपने माँ के साथ हुई कि जब उन्होंने सामान पैक किया और सामान पैक करके चली गई, मेरे बेटे का सामान एक झोले में छोड़ के चली गई जिसमें वो ये कोई कपड़े वाला दे दे, एक जिप लगा हुआ था। मैंने इस बात को उनको कहा तो बोली कि उसमें जिप लगा वाला, जिप को तो हम बैग नहीं कहते, चार सूटकेस लेके गई या तीन ले गई हो, जो भी रहा। जब मेरी बेटी गई तो देखा उसके बाद उन्होंने एटीएम को ब्लॉक कर देना मेरी मैडम के पास था तीन ही दिन के बाद। उसके बाद जो नंबर मेरे बेटे के साथ हो, जो फैमिली पैक में इसके साथ था, क्या कहते हैं, एयरटेल पे सबके पोस्ट पेड सिम थे, उस पोस्ट पेड को सारे सिमों को प्रीपेड कर देना और उसको आपको उसमें एलिमिनेट कर देना, डाटा को रेस्ट्रिक्ट कर देना, फिर पूजन में नहीं आना, और वहाँ आकर के बात नहीं करना, ये सब तो वही जानती हैं। हम इस पर क्या जवाब दे सकते हैं? और वो अगर देती हैं तो बेहतर होगा, कम से कम हम भी तो जान पाएँ कि वो कौन सा समय अंतराल था इसमें हमारे परिवार ने क्या खता किया कि हम इतनी बड़ी सज़ा और आज आपके सामने सरे बज़्म अपनी बात को कह रहे हैं।
सर, अगर स्मृति जी आपके पास आकर आपको वो कीर्ति चक्र दे दें और सॉरी बोलें तो क्या आप दोनों के बीच में पहले जैसे रिश्ते फिर से कायम हो सकते हैं?
अरे वो सॉरी बोलने की तो कोई सवाल नहीं है, कीर्ति चक्रा भी अपने पास रखें, उसका रेप्लिका हमारे पास है और वो हमारे पास आए, मेरा स्वागत है, मेरी बहू है और मैं जहाँ कहेंगी ऑस्ट्रेलिया से लेकर के मैं हर जगह से उनको भेजूँगा और उनकी शादी करूँगा।
सर, आपकी मांग केवल रिप्लिका के लिए कि कीर्ति चक्र की रिप्लिका आपकी आपकी फैमिली को मिल जाए।
नहीं नहीं, रेप्लिका का मैं रेप्लिका मतलब जो दर्द पहुँचा हमें कि जब वो जो उन्होंने उसको उस बस के अनावरण के लिए भी देना मुनासिब नहीं समझा, चली गई और उसके बाद हमारी बेटी से भी बोला गया आई डोंट वांट टू, तो हमारे पास बचा क्या? एक धरोहर ही तो थी हमारे बेटे की। और जब उन्होंने एड्रेस परमानेंट चेंज करा लिया, वो कल को ऑस्ट्रेलिया जा रही हैं पढ़ने, तो मेरे बेटे का एड्रेस वहाँ गुरदासपुर से रह के क्या करेगा?
सर, आप लोग एक एनओके की बात कर रहे थे तो क्या आप चाहते हैं आर्मी के जो रूल्स हैं उसमें एनओके में कुछ चेंजेस होना चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल बदलना चाहिए। और एनओके का जो सारे क्लास हैं उसमें एक कॉम्प्रिहेंसिव रिफॉर्म की ज़रूरत है, कंस्ट्रक्टिव रिफॉर्म की ज़रूरत है, ताकि अगर दोनों परिवारों के बीच प्रतिकूल परिस्थिति हो या अनुकूल परिस्थिति हो तो सर्वमान्य हो, सर्वग्राह्य हो।
सर, एनओके का फुल फॉर्म आप जनता को बताइए, क्योंकि बहुत सर हिंदी में बताइए, क्योंकि लोग पता नहीं होगा ना, बहुत लोगों को एनओके क्या होता है।
नेक्स्ट ऑफ किन, आप आप ये कह सकते हैं कि मृत्यु के बाद उत्तराधिकारी, जिसको आप नॉमिनी कहते हैं बैंक में, ये लगभग लगभग मिलता जुलता यही शब्द है।
तो ऐसा तो बहुत से लोग केसेस में होता होगा कि पत्नी और उनके परिवार वालों के बीच में ऐसे विवाद खड़े होते होंगे।
अरे बात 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 पब्लिक डोमेन में ना आए, लेकिन 50 से 60 परसेंट या 70 परसेंट ये होता है।
आर्मी के पहला केस तो नहीं होगा इस टाइप का।
मैं आपको लखनऊ में बता सकता हूँ, लखनऊ में ये एक सज्जन हैं जो कि आज रिक्शा चला रहे हैं, उनकी बहू कार से घूम रही हैं, हमारे साथ वहाँ आई थी, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, उनके साथ भी यही हुआ है, जिनकी बहू बेटी को भी लेके चली गई हैं और बात भी नहीं करती हैं, और वो जो घर था उन्होंने वो भी अपनी बहू को दे दिया। और दूसरी बात, अभी आप मेजर मोहित शर्मा की माँ जो गाजिया, मैं आपको नंबर देता हूँ, पूछिए उनके साथ क्या हुआ। उनके पिता इसमें थे, क्या कहते हैं, इसी पंजाब नेशनल बैंक, जो उनकी माता ने कहा है कि वो घर भी चला गया और उनके पास कुछ भी नहीं है। तो ये सब लोग हैं, ये तो और 99 में कारगिल के बाद ये बहुत व्यापक पैमाने पे हुआ था, तभी उसमें विल में चेंजिंग हुआ था 67 33 परसेंट का।
तो सर, आपको क्या लगता है रक्षा मंत्री को, सरकार को इसमें चेंजेस लाने चाहिए? क्योंकि पहला हक तो माता पिता के बच्चे पर होना चाहिए, क्योंकि 25 साल 30 साल वही पढ़ाते लिखाते हैं।
बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ जो पहले विरासत थी, पहले इतना बड़ा महाभारत हो गया उत्तराधिकार को लेकर के कि बड़ा पुत्र होता है, तो ये हमारे समाज की व्यापक परिदृश्यता है कि उसमें सब कुछ है, लेकिन इसमें परिवर्तन जरूर होना चाहिए क्योंकि वो हमारे परिवार के हिस्सा हैं और हमारे लखते जिगर हैं और रहेंगे, तो उनकी आइडेंटिटी हमसे नहीं छीनी जानी चाहिए। मेरा केवल इतना कहना है।
या फिर गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए, एक साथ दो रिप्लिका देनी चाहिए, एक उनके माता पिता को और एक उनकी वाइफ को, जिससे कोई विवाद ही इन फ्यूचर उत्पन्न हो किसी के लिए।
हाँ, बेहतर होगा अगर ऐसा होता है तो सम्मान के लिए, तो जो प्रतीक के लिए तो बेहतर होगा।
सर, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।